हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 4 लेकर के आया हूँ। इस वीडियो में हम देखेंगे इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए, और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 है हमारे पास, express 0.99999 dot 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 in the form of p upon q. Are you surprised by your answer with your teacher and classmates? Discuss why the answer makes sense. ठीक है, मतलब पहले तो आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, फिर अपने दोस्तों से, अपने टीचर्स से बात करनी है इस क्वेश्चन के बारे में, आपका जो आंसर आया है उसके रिकॉर्डिंग। देखो एक बात और, जैसे ये जो 0.99 है ये एक प्रकार का आपका non terminating repeating decimal expansion है, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं 0.9 अपर बार, ठीक है। ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर लिखेंगे solution, let x is equal to 0.999 dot dot. तो यहाँ पर देखो, जब ये एक ही डिजिट है बार बार रिपीट हो रहा है, जैसे अगर आपको देता है कि 0.666, 0.333, 0.999, ठीक है, ये सब डॉट डॉट, तो आपको 10 से मल्टीप्लाई करना है। कितने से? 10 से। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे 10 से। On multiplying by 10 we have, तो जब हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, 10 इंटू एक्स टेन एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाला डेसिमल यहाँ चला जाएगा, तो ये हो जाएगा 9.999 डॉट डॉट डॉट, ठीक है। ये हमारा इक्वेशन नंबर सेकंड हो जाएगा और ये हमारा इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। On subtracting equation first from equation second we have, तो यहां पर जब हम इक्वेशन सेकंड में से 1 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हो जाएगा ten x is equal to nine point nine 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 dash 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 x is equal to zero point nine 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 dash dash dash. अब देखो ये माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा, nine minus nine zero, nine minus nine zero, nine minus nine zero, decimal लगा देंगे और नाइन माइनस जीरो नाइन। अब डेसिमल के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं है, तो आप शुरू से ही मत राइट करना, ठीक है। टेन एक्स माइनस एक्स से करेंगे तो क्या आ जाएगा, नाइन एक्स। तो यहाँ से रिजल्ट कितना आ गया, nine x is equal to nine. तो फर्दर क्या आ जाएगा, देखो जब हम एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे तो 9 और जो यहाँ पर 9 था वो आ जाएगा अपॉन में, तो जब इसको डिवीजन करेंगे नाइन वन जा नाइन, तो रिजल्ट कितना आ जाएगा, एक्स की वैल्यू 1।
अब ये तो हमारा आंसर हो गया ना कि x is equal to one. अब यहां पर देखो कह रहे हैं are you surprised by your answer, yes, क्योंकि देखो देखो यहां पर जो 0.3 अपर बार है, 0.6 अपर बार है और 0.9 अपर बार है, ठीक है, ये तीनों ही non terminating repeating decimal expansion है। इसका जो आंसर आया था 0.3 अपर बार वो आया था 1 बाई थ्री, zero point six upper bar इसका जो आंसर आया था वो आया था टू बाई थ्री, और यहाँ पर जो 0.9 अपर बार है इसका आंसर आया है 1। इसका मतलब देखो अगर कोई नंबर है 0.99 आ रहा है तो जनरली हमें उसको 9 से डिवाइड करना पड़ता है। कैसे देखो, ये जो फाइनली आया था वो आया था थ्री बाई नाइन और ये जो आया था वो आया था सिक्स बाई नाइन, इसका मतलब ये जो आया था ये आया था नाइन बाई नाइन, है ना। तो हमें कुल मिला जुला करके 9 से डिवाइड करना पड़ता है और यहाँ पर अगर ऑलरेडी 9 है तो उसका आंसर क्या आएगा, 1। अब इस चीज को रिमेंबर करना बहुत जरूरी है क्योंकि कभी-कभी 1 मार्क्स में क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं एमसीक्यू के फॉर्म में, तो वहां पर हमें सॉल्व करना ही नहीं होता है। तो आप सीधे याद रखना कि अगर यहाँ पर 9 है तो उसका आंसर क्या आएगा, 1 आएगा, ठीक है। यही हमें अपने टीचर के साथ डिस्कस करना था। तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।